Hello everyone friends, welcome back to magical hand. कैसे हो आप सब? होप करती हूँ आप सब ठीक होंगे। फ्रेंड्स, आज हम कुर्ती के बचे हुए कपड़े का reuse करेंगे। सबसे पहले हमने उसमें से रेक्टेंगल पीस कट किया, उसके नाप से नॉन वन और फॉर्म कट किया है। नाप इसका 14 बाय 10 इंचेस है। अब हम इसे क्विल्ट करके रेडी कर लेंगे। इस तरीके से आप फोर फिंगर थ्री फिंगर की जगह छोड़ते हुए लाइनें कर सकते हैं। अब देख सकते हैं दो पार्ट रेडी हैं। अब हम इसे राउंड शेप देंगे। तो आप कोई भी जैसे ऑनलाइन bag मिलती है उसे भी देख के ऐसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे हम इस तरीके से राउंड शेप में कट कर लेंगे। और आज का वीडियो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, चैनल पे नए हो तो SBSCRIBE कीजिएगा। चलिए अब हमने दो पार्ट को राउंड शेप दिया। उसके बाद 12 बाय 7 इंचज़ का यह पार्ट लीजिए और फिर इसको भी आपको राउंड शेप देना है। और इस bag की खासियत ये है कि आप बहुत सारा सामान अच्छे से सेट करके रख सकते हैं। और 2 इंचज़ पे हमने इस पार्ट को मार्किंग करना है और फिर कट लगाना है। अब हम यहाँ एक जिप अटैच करेंगे। जिप को अटैच करने के बाद आपको करना है टॉप स्टिच। टॉप स्टिच करने के बाद आप ऊपर का जो पार्ट है उसे यहाँ पे अटैच कीजिए और फिर टॉप स्टिच कर लीजिएगा और जिप के अंदर रनर ऐड करें। फिर ये जो पार्ट है उसी के नाप से हमने नॉन वन कट किया। उसे अटैच करने के बाद हमने एक स्ट्रिप ले ली है जिसका नाप है टू बाय ट्वेंटी टू इंचज़। अब ये जो स्ट्रिप है उसे हमें ये जो पार्ट है उसके साथ जोड़ना है। तो सबसे पहले ये जो पार्ट है उसमें सेंटर में हम नॉचिस लगा देंगे एक। इस तरीके से सेंटर में नॉचिस लगाने के बाद जो हमने येलो कलर का पार्ट लिया है उसमें भी नॉचिस लगाएंगे। दोनों को मिला के एक सीधी सिलाई कर देंगे। सिलाई करने के बाद ऐसे साइड से भी फोल्ड करके स्टिच करना है। थोड़ा सा पार्ट आप ऊपर से खुला रखें। अब ऊपर का जो आपको राउंड दिख रहा है ना यह, उसे आप नाप लें। फिर इस तरीके से एक और स्ट्रिप ले लीजिए। इसका नाप है 1.5 बाय 13 इंचेस। अब हम इसके साथ जिप को जोड़ेंगे। इसी के 13 इंचेस की जिप लेंगे और इसे ऐसे रखते हुए आपको सीधा स्टिच कर लेना है और फिर आप टॉप स्टिच कर लीजिए। और फिर हमें क्या करना है, इसे जो मेन पार्ट है उसके साथ बॉर्डर के साथ जोड़ना है। उससे पहले ये जो बॉर्डर है उसे फोल्ड कर लीजिएगा साइड से। अब हम ये बॉर्डर है उसके साथ जोड़ लेंगे। जिप को हम बाहर की साइड रखेंगे, इस तरीके से नहीं रखेंगे, बाहर की साइड रखना है आपको जिप को।
इस तरीके से देखिए, इस तरफ हमने जोड़ा और फिर कवर सिलाई की। इसी तरीके से दूसरी साइड भी हमने जोड़ा और वहाँ पे कवर सिलाई करेंगे। अब हमने ये जो खुला पार्ट है उसे यहाँ से स्टिच करके यहाँ तक फिनिश करें। पूरे राउंड में हमने स्टिच कर लिया है। उसके बाद जो रफ पेजेस दिख रहे हैं उसे फिनिश करने के लिए ऐसी स्ट्रिप ले लीजिए, कपड़े की चलेगी, इसे ऐसे सेंटर में रखते हुए टॉप स्टिच कर लें। अब हम इसे सीधा कर लेंगे और जो हमारे दो मेन पार्ट थे उसमें से एक पार्ट ले लीजिए, इसे सेंटर में रखिए और इसके ऊपर सिलाई चला दीजिए। ऐसे रखते हुए पूरे राउंड में सिलाई चला दें। सिलाई चलाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे हमें बेल्ट बनाने हैं। तो बेल्ट यहाँ पे ऑलरेडी मैंने रेडी करके रखे हुए हैं। वन इंच चौड़ाई है और ट्वेंटी वन इंचेस इसकी लंबाई है। और अगर आपको बिना फोल्ड के कितना है वो जानना है तो फोर इंचेस है। अब हम यहाँ पे बेल्ट को अटैच करेंगे सेंटर में नॉचेस लगा के सेम साइड में जगह छोड़ते हुए। अब हमने बॉर्डर ले लिया है, बेल्ट हमारे अटैच हो चुके हैं। तो बॉर्डर की लंबाई हम बता देते हैं। तो थर्टी इंचेस इसकी लंबाई है, फाइव पॉइंट फाइव इंचेस इसकी चौड़ाई है। अब हमने इस बॉर्डर में भी सेंटर में नॉचेस लगाया था, ये जो मेन पार्ट है उसमें भी एक छोटा सा कट लगाया है। दोनों कट को मिलाते हुए सीधी सिलाई लगा लें। अब दोनों पार्ट आपको जोड़ने हैं। उसी तरीके से दूसरा जो बैक साइड का पार्ट है उसमें भी आप जोड़ लें, और अगर आप ज़्यादा पॉकेट चाहें तो बैक साइड में एक छोटा सा पॉकेट बना सकते हैं। अब देखिए दोनों साइड हमने मेन पार्ट को जोड़ लिया है। अब बारी आती है छोटे छोटे ये दो पार्ट पानी की बोतल रखने के लिए बनाएंगे। तो एट बाय सिक्स इंचेस के ये पार्ट है और फाइव पॉइंट फाइव इंचेस की हम लेंगे इलास्टिक। इसे हमें यहाँ से रखना है, ऐसे खींचते हुए जोड़ना है स्टिच करके। उसके बाद इलास्टिक को उल्टी साइड की ओर पलटना है, वहाँ पे भी स्टिच करके जोड़ना है इलास्टिक को खींचते हुए। अब इलास्टिक को यहाँ पे ये जो पार्ट है उसे यहाँ रखें, नीचे से ऐसे फोल्ड कर लीजिएगा पहले। उसके बाद आपको यहाँ से देखिए इस तरीके से स्टिच करना है, ऐसे रखना है। एक्स्ट्रा जो भी है उसकी चुन्नटें ले लीजिए और फिर यहाँ तक स्टिच कर लें। आप देख सकते हैं दोनों साइड हमारे पॉकेट बनकर रेडी है। पानी की बोतल रखने के लिए कुछ और चीज़ें रखने भी तो भी रख सकते हैं। ऊपर का पार्ट हमें बनाना है, उसके लिए हमने थर्टीन बाय फाइव इंचेस का पार्ट लिया है। इसे सेंटर से हम कट लगा लेंगे। यहाँ पे हम जिप को अटैच करेंगे। सबसे पहले जिप को सीधी सिलाई करके जोड़ना है। उसके बाद आप यहाँ टॉप स्टिच कर लीजिएगा और फिर दूसरा पार्ट जो है उसे यहाँ रख दीजिए ऐसे उल्टा।
और सीधा स्टिच करें। फिर आप टॉप स्टिच कर लें, फिर जिप के अंदर आपको रनर डाल देना है। देखिए, आप बहुत सारे पैसे ऐसे travel bag बना के बचा सकते हैं। अगर आप जॉब कर रहे हैं तो ये बहुत यूज़फुल है और कोई आपके रिलेटिव जॉब कर रहे हैं तो उसे गिफ्ट कर सकती हैं। अब जिप वाला पार्ट हमारा रेडी था, उसे साइड के बॉर्डर के साथ इस तरीके से जोड़ लेना है। दोनों साइड से हमने जोड़ लिया। उसके बाद जैसे हमने कवर सिलाई पहले मैंने आपको बताई, वैसे ही ऐसी वेस्ट स्ट्रिप को लेना है, सेंटर में रफ पेजेस को रखते हुए टॉप स्टिच कर लेना है। अब हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे स्टिच करना और इस तरीके से पूरे राउंड में स्टिच कर लेंगे। अब देख सकते हैं हमने एक साइड का पार्ट अटैच कर लिया है, उसके बाद दूसरी साइड का जो पार्ट है उसे कॉर्नर से स्टार्ट करना है, ऐसे यहाँ तक स्टिच कर लेना है। उसके बाद इसकी कवर सिलाई करेंगे सबसे पहले। तो इस स्ट्रिप को लेना है, ऐसे सेंटर से रखिए, टॉप स्टिच करते जाइए और फिनिश करें। अब आप देख सकते हैं हमने कवर सिलाई फिनिश की है और एकदम रेडीमेड स्टाइल हमारा bag रेडी है। इसे खोल के देखते हैं इसका लुक कैसा आया है, कितना प्यारा लग रहा है। कलर कॉम्बिनेशन इसका बढ़िया है, चार्जर, डेटा केबल या फिर ईयरफोन सब कुछ फर्स्ट पॉकेट में रख सकते हैं। लंच बॉक्स है वो सब यहाँ रख सकते हैं। सेकंड पॉकेट में यहाँ पे दो पॉकेट हमारे हो गए। साइड में पानी की बोतल है, कुछ और है, दूध वगैरह है बच्चे की छोटी बोतल है वो रख सकते हैं। इसके अंदर भी बहुत सारा सामान रख सकते हैं। अगर आप जॉब कर रही हैं तो भी यूज़फुल है, आपके बच्चे छोटे हैं तो भी यूज़फुल है, और नहीं है तो भी आप इस travel bag को यूज़ कर सकती हैं। तो देखिए कितना प्यारा है, इजीली आप घर पे बना सकती हूँ। होप करती हूँ वीडियो पसंद आया होगा। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय भारत।